These are 18 contracts in 16 countries. 18 बड़े अग्रीमेंट करके आए हैं और ये सारे अग्रीमेंट प्रेफरेंशियली सरकारी कंपनियों के होने चाहिए थे। सबसे पहले रशियन विजिट 2015 में, अंबानी साहब 2015 में ही एक मरी हुई कंपनी खरीदते हैं 7,500 करोड़ में मरी हुई बैड डेट वाली, और रिलायंस डिफेंस उसका नाम होता है। और वो पहला ही कॉन्ट्रैक्ट एक महीने बाद 23 दिसंबर 2015 को रशिया में Almaz Antey, the maker of an air defence system, ये डील है 6 बिलियन यूएस डॉलर्स की साहब। 6 बिलियन यूएस डॉलर्स की डील पहले ही महीने रिलायंस डिफेंस को प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ जाके, और उनकी फोटोएं हैं, पहले ही दिन मिलती है। उसके बाद Modi साहब फ्रांस जाते हैं, फ्रांस जाके ऑफसेट पार्टनर बनाते हैं अंबानी साहब को, और 30,000 करोड़ की डील मिलती है। 18 फ्लाई अवे जहाज आने थे, बाकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होनी थी और हिंदुस्तान में वो जहाज बनने थे, हिंदुस्तान में वो एम्प्लॉयमेंट मिलनी थी, लेकिन सारे के सारे 36 फ्लाई अवे आते हैं और इतना बड़ा धब्बा लगता है, आज तक प्रधानमंत्री ने जवाब नहीं दिया। 10 रुपए के पेन का पक्का बिल मांगते हैं प्रधानमंत्री साहब और राफेल के बिल पे बिल बिलाते हैं। ये ठोक के कह रहा हूं, पहले भी कह चुका हूं, कोई जवाब नहीं आया उनका। वैसे तो अगर जवाब होता तो पहले दिन ही आता है, 10 बंदे प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं, लेकिन यहां कोई जवाब नहीं आया। उसी जगह फ्रांस में टैक्स डेट था अंबानी साहब के ऊपर 143.7 million US dollars, euro, euro sorry euro, 1100 crore का डेट 56 करोड़ में सेटल किया फ्रेंच अथॉरिटीज ने। वन टाइम सेटलमेंट हुई और वो पूरी तरह से माफ कर दिया गया। ये नेगोशिएशन के साथ हुआ, जब राफेल के साथ नेगोशिएशन हो रही थी उसके साथ हुआ ये। 1100 करोड़ रुपए माफ करके 56 करोड़ रुपए भरे। फिर स्वीडन गए प्रधानमंत्री साहब के साथ, Saab AB of Sweden to bid for shipborne unmanned aerial vehicle program of the Indian Navy. ये सब अनिल अंबानी साहब को सिंगल इंजन फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया 60,000 करोड़ का। अडानी साहब को Adani group to bid for single engine fighter aircraft in India air force की 60,000 करोड़ रुपए। ये सरकारी कंपनियां जिन्हें 50-50 साल का अनुभव था, जिनके पास आज अपने एम्प्लॉइज को तनख्वाह देने के पैसे नहीं है, जो काम ही ये करते हैं, ये उनको वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं गया, ये कॉन्ट्रैक्ट अडानी साहब को गया। आगे आइए जी, Israel in March 2016 Adani Group signed with Elbit Istar of Israel to work together in manufacturing and developing unmanned aircraft systems. The Anil Ambani Group signed to develop air-to-air missiles for IAF, air-to-air missiles for about 65,000 crores. पैंसठ हजार करोड़ रुपए। भैया डीआरडीओ में क्या खामी थी? डीआरडीओ को यह कॉन्ट्रैक्ट क्यों नहीं मिला? डीआरडीओ क्यों घाटे में चल रही है? 2017 में Reliance Defence signs an agreement with the US Navy. तीन साल में पंद्रह हजार करोड़ का मुनाफा है ये। Seventh fleet of the American Navy, ये तीन साल में पंद्रह हजार करोड़ रुपए का मुनाफा मिलना है उनको। क्या भारत की जो डिफेंस कंपनीज हैं उनमें कोई मादा नहीं? क्या उनके जो एम्प्लॉयज हैं उनको तनख्वाह नहीं मिलेगी? ये शिपमेंट कंपनीज भारत की शिपयार्ड कंपनीज जो हैं, आप देखिए कितनी है, खत्म हो जाएंगी। ऑस्ट्रेलिया, अडानी साहब gets a commitment for world's largest greenfield coal mining project. Adani साहब signs the MOU with SBI for for 6200 के लोन ले लिया। वहां वहां जाके कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, एमओयू साइन किया और आते ही बासठ हजार करोड़ का, बासठ सौ करोड़ का लोन ले लिया कोल माइनिंग का एसबीआई से। मलेशिया में जाते हैं, प्रधानमंत्री साहब के साथ जाते हैं, signs an MOU with Malaysia's MMC port for the extension of Port Klang and signs an agreement for the development of integrated maritime city on Carey Island involving 32 billion US dollars. Iran में 500 मिलियन, मोजाम्बिक में पल्सेस का कॉन्ट्रैक्ट, ओमान में, म्यांमार में, चाइना में फोटोवोल्टिक इक्विपमेंट। होता क्या है कि जिस आदमी ने एक लाख करोड़ रुपए भारतवर्ष के देने हैं, अडानी साहब tops the list of billionaires in terms of percentage gain and net worth in a year. In a year. जनवरी 2017 में 4.3 बिलियन और दिसंबर 2017 में 10.4 बिलियन, 124% अडानी साहब की वेल्थ बढ़ जाती। मैं ये पूछना चाहता हूं, और ये जितने भी लोगों ने ये लोन लिए हैं किसी ने वापस नहीं किए हैं, एनपीएस आप सब जानते हैं। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने जब बाजू मरोड़ी है, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने जब बाजू मरोड़ी है ना और घूरी दी है, तो माल्या जी भी रेडी हो गए, रिलायंस ने पैसे दिए, ये नहीं है रिलायंस ने दिए पैसे, नीरव Modi भी रेडी हो गया है, तो क्या सरकार इनसे पैसे नहीं वसूलेगी? सब सरकारी कंपनियां मर रही हैं साहब। बीएसएनएल ले लो आप, एनटीपीसी ले लो आप, करोड़ों के फायदे में थी। भेल ले लो, करोड़ों के फायदे में थी। और देखिए आप, Reliance post again of ten thousand crore in a quarter. Quarter पहली प्राइवेट कंपनी हिंदुस्तान की जो तीन महीने में दस हजार करोड़ कमाती है। इसका मतलब एक साल में चालीस हजार करोड़ रुपया। और सरकारी पोस्टल डिपार्टमेंट पंद्रह हजार करोड़ के घाटे में है, कल आया अखबार में, पंद्रह हजार करोड़ रुपए के घाटे में है postal department. The Directorate of Revenue Intelligence accused Adani साहब ऑफ ओवर इनवॉइसिंग, पांच हजार करोड़ रुपए की ओवर इनवॉइसिंग। बाहर से लाए, दुबई में उसी को तीन गुना ज्यादा दिखाया और यहां लाके बेचा। We are a welfare state. क्या वेलफेयर अंबानी अडानी का होना था या सरकारी कंपनियों को भी मुनाफा मिलना था? मैं पूछना चाहता हूं कि हर एक सरकारी कंपनी को मार के सिर्फ ये दो लोग ही दिखे जिनको स्टेट के एक्सचेकर को मार के, स्टेट के मुनाफे को मार के ये मुनाफे दिए गए हैं। क्या निजी जेबों में ये पैसा नहीं जा रहा? क्या ये हिंदुस्तान के खजाने में पैसा आ रहा है? मैं ये जानना चाहता हूं। मेरा बड़ा सवाल जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस का है वो ये है कि is the Prime Minister of India a business development manager for Ambani and Adani, जो अपने आप को देशभक्त कहते हैं और हर एक के ऊपर एंटी नेशनल का तगमा लगाते हैं, जो लोग उनसे एग्री नहीं करते। मैं पूछना चाहता हूं कि हर एक सरकारी कंपनी को मार के सिर्फ ये दो लोग ही दिखे जिनको स्टेट के एक्सचेकर को मार के, स्टेट के मुनाफे को मार के ये मुनाफे दिए गए हैं। एनटीपीसी ले लो आप, करोड़ों के फायदे में थी। भेल ले लो, करोड़ों के फायदे में थी। ये हैरान करने वाली अब बात है कि बांग्लादेश में प्रधानमंत्री जी जाते हैं और उसी दिन on the same day Reliance signs तीन हजार megawatt of electricity at the cost of three billion. और ये सारे अग्रीमेंट प्रेफरेंशियली सरकारी कंपनियों के होने चाहिए थे। We are a welfare state. क्या वेलफेयर अंबानी अडानी का होना था या सरकारी कंपनियों को भी मुनाफा मिलना था? अब आप देखिए, अडानी पावर ने सोलह सौ megawatt electricity at the cost of two billion. यहां देखने वाली बात है कि without any competitive bidding they are given contracts. जो तीन रुपए में बिजली बनती है उसको पांच रुपए नब्बे पैसे में दिया जाता है, और वहीं उसी जगह NTPC is competing, NTPC is competing और एनटीपीसी तीन रुपए चालीस पैसे में वो कॉन्ट्रैक्ट बैक करती है, लेकिन एनटीपीसी को नहीं दिया जाता। और वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो अडानी एंड अंबानी को पांच रुपए नब्बे पैसे में। झारखंड में प्लांट लगता है और झारखंड 7,400 करोड़ के घाटे में जाता है, क्योंकि पॉलिसी में अमेंडमेंट की जाती है। और अंबानी और अडानी साहब को बगैर किसी बिड के, बगैर किसी कंपेटिटिव बिड के ये कॉन्ट्रैक्ट दे दिए जाते हैं। और एनटीपीसी जो कंपीट कर रही है वहां पे, वो तीन रुपया पे उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है। मैं हैरान हूं कि किस तरह से भारतवर्ष में जो बड़ी-बड़ी ये कंपनियां हैं हमारी, एनटीपीसी जैसी, इन्हें लेके कभी नहीं गए प्रधानमंत्री। उनके एम्प्लॉइज, स्टेट का एक्सचेकर, एनपीए, किस तरह से इस देश को बेचा गया है, किस तरह से इस देश के हकों को चंद पूंजीपतियों के हवाले किया है। मैं कहता हूं कहीं आके बैठ ले मेरे साथ, कहीं, और इन बातों का जवाब दे दें।